गुड मॉर्निंग फ्रेंस तो कैसे हो आप सभी आप सभी आप सभी लोग अच्छे ही होंगे तो फ्रेंस जैसा कि हम देल लाश्ट एपिसोड में देखा था कि हमारा हेरो चैनली अपने साथियों के साथ यहाँ पर एक मिसन पर आया होता है पर वो वहाँ जिस मास्टर को पुष्टे हुए देखते हैं कि क्या तुम यहाँ पर अकेली आई हो वाई तवे इतने में इस जिनिया जियान वहाँ अपने एक साथी के साथ आ जाते हैं और उन सभी को वहाँ सही सलामत देख कहते हैं कि मुझे खुसी है कि तुम सभी के सभी लोग यहां बिल्कुल ही सह ही सलामत हो जिसके बाद वह वहां उन्हें बताते हुए कहते हैं कि हमने इस माश्टर को यहां के लौट के कैस से निकाल दिया था पर पता नहीं अचानक से उसे यहां क्या हो गया और वहां से भाग यहां आ गया और तुम लोगों के उपर भी हमला करना स्टार्ट कर दिया पैद अभी इतने में ही वहाँ एक और मास्टर आ जाता है और सीधा अपनी चैन की मदद से उनके ही एक पर्शन के उपर अटैक कर उनकी चैन ले लीता है साथ ही ये मास्टर भी यहाँ उस एम्परर के ही कंट्रोल में था इसलिए यहाँ ऐसा कर रहा होता है पर तभी इतने में ही वो पहला वाला जो master था वो वहां फेसे जिन्दा खड़ा हो जाता है अब यह देखकर वो सभी के सभी लोग वहां काफी जादा हैरान हो जाते हैं पर यह मास्टर तो यहां उन लोगों के उपर अटैक पर अटैक करते ही जा रहे होती हैं जहां वो जांग भी वहाँ अपने स्वर्ट की मदद से उन पर अटैक पर अटैक कर उन्हें वहाँ ऐसा करने से रोकनी की कोसिस कर रहे होते हैं पर वह मास्टर तो वहाँ उस एंपरर के कंट्रोल में होने की वज़ा से यहां रोक ही नहीं रहे होते हैं वाई तवी इतने में ही वहाँ जीयो आ चैनली को बचा लेती हैं वहाँ दूसरा मास्टर वहाँ जियान पर ही एक जोड़दार अटाक कर उसे यहां से दूर फेक दीता है जिस वजह से वहाँ थोड़ा सा घाय लो जाता है और उसे वहाँ कुछ होने सा लग जाता है जैसे वह बुरा लॉड उसे भी वहाँ पीछे के और से घेर लेते हैं अब यह देकर वह सभी लोग घबरा जाते हैं वहाँ उन माश्टर से कहते हैं कि क्या तुम लोग यहां पागल हो गए हो जो हम पर अटैक कर रहे हो क्योंकि हम लोग तो यहां तुम्हें ही बचाने के लिए आए हुए हैं इसलिए तुम दोन ही उस चैन को पकड़ घुमाने लगते हैं और उन सभी के सभी लोगों को वहां पकड़ अपने पास कैद कर लेते हैं पर फिर भी वह सभी लोग वहां अपनी पूरी कोसिस कर रहे होते हैं इस चैन से बाहर निकलने की पर उनके सारी की सारी कोसिस वहां बेकार हो जाती है अ इस वज़ा से वो मसाल की आग वहां काफिस जादा बढ़ जाती है और इस वज़ा से उन दोनों के दोनों मास्टर का वहां ध्यान कुछ देर के लिए यहां से हट जाता है तब है अब इसी मौके का फाइदा उठा वो सभी की सभी लोग अपनी अपनी पावर कर यूज़ कर उस चैन को वहां तोड इससे अज़ाद हो जाती है अब सभी अज़ाद होते ही तोवारा से उन मास्टर के उपर वो लोग वहां अटैक पर अटैक करना सुरू कर देती है जहां आप काफिस सारे अटैक करने के बाद वो मास्टर वहां हार जाती है और उन लोगों से कहते है तुम सभी मिलकर हमें यहां मार डालो इससे पहले कि हम यहां फिर से बेकाबू हो जाएं उस लौड की वज़ा से क्योंकि हमें यहां काफी अजीब अजीब सी आवाजे सुनाई दे रही हैं वो लौड हम पर फिर से कंट्रोल करना चाह रहा हैं जिस वज़े से मुझे यहां तुम सभी लोगों को मारना ही होगा इसलिए तुम देरी मत करो और हमें मार डालो अब यह सुन जियान वहां उस मास्टर को मारने के लिए तयार हो जाता है और जैसे ही उस मास्टर को मारने के लिए वहां जाता है वैसे ही उनकी ही एक सातिया जियान को ऐसा करने से रोकते ह तो वे उस से कहती है, क्या तुम यहाँ पागल हो गए हो, क्योंकि हमारा मिसन था इन लोगों को यहाँ बचाना, ना कि इनके जान लेना, और तो और कोई दूसरा रास्ता तो होगा ही, इन लोगों को यहाँ, उस लॉट के कंट्रोल से बचाने का, इसलिए तुम इस तरह से यहाँ इनके जान नहीं ले सकते हो। और या तुन कर जियान कहता है कि हमें इसे मारना ही होगा। क्योंकि अगर हमने इसके जान अभी नहीं ली तो कि य pension कर वो सभी के इसे मारना लेगा। इसलिए हमें इन्हें मार ना भी यहां सही नहीं होगा अब यह सुन जियान वहां अपने साथियों की बात मान लीता है और उस मास्टर की ओर से जाने लगता है पर यह देखते ही वो मास्टर वहां अचानक से ही जियान के स्वर्ट को किस सिधा अपने पेट में गुसा वहां अपने जान ले लेता है अब यह देखकर वो सभी के सभी लोग वहां चौक चाते हैं और जियान पर ही सक करने लगते हैं कि तुमने उससे क्यों मारा पर इस पर जियान वहाँ कहता है कि मैंने कुछ भी नहीं किया, उसने अचानक से ही मेरी स्वर्ट को खीच अपनी जान ले ली, फ़र तभी इतने में ही वहाँ उन लोगों के माश्टर की आवाज आ जाती है, जो उनसे वहाँ कहते हैं कि तुम लोगों को अभी यहाँ जैसा ठीक लगे, तुम यहाँ वैसा कर सकते हो, क्योंकि यह माश्टर्स यहाँ उस लॉट के कंट्रोल में आ, बिल्कुल ही पूरी तरह से पागल हो चुके हैं, अब यह सुनते ही जियान वहाँ एकदम से खुस हो जाता है, क्योंकि वह तो वहाँ पहले से ही उन माश्टर को वह वहाँ जान से मार देता है, तब है अब वहाँ सिनियल जांग कहते हैं, कि अब हमें यहाँ से आगे की ओर बढ़ना चाहिए, और उस लॉट को ढूनना चाहिए, अब यह सुन, वह लोग यहाँ से आगे जाने से पहले, अपने मरे हुए साथी को वहाँ एक अच्छे जगा पर रख, उसके लिए थोड़ा इमोशनल हो जाती हैं, जिसके कुछ देर बाद वो लोग यहाँ से आगे की ओर बढ़ जाती हैं, पर वहाँ जो जियान था, उसे वहाँ कुछ ठीक नहीं लग रहा होता है, क्योंकि वो लॉट वहाँ उस पर कंट्रोल करने की कोसिस कर रहा ह होता है, अब चैनल लिए उसकी वहाँ खराब हालत को देखते हुए उससे पूछता है, क्या तुम ठीक हो, इस पर जियान वहाँ कहता है, कि तुम्हें इससे कोई मतलब नहीं, अब इतना कहते ही, वो लोग वहाँ से आगे की ओर चले जाती हैं, जहाँ पीछे से उन्हें एक लड़की देख रही होती है, पर इस लड़की के बारे में हमें अभी यहाँ नहीं बताया जाता, तभी अब वो लोग यहाँ से आगे बढ़ते हुए एक जगह पर आ जाते हैं, जहां से आगे जाने का कोई भी रास्ता नहीं था, अब यह देखकर वो सभी के सभी जिसके बाद वो सभी लोग उस लोग के पैटन को वहां समझने की कोसिस करने लगते हैं। वाइद अवे वहां हमारा एरो चैनली कहता है कि मैंने अपनी असली दुनिया की स्कूल में इस तरह की काफी पैटन लोग को वहां खोला है। अवे देखकर वो सभी लोग वहां हैरान थे कि सच में चैनली को इसे यूज करना आता है। जाते ही वह रास्ता वहां गायब हो जाता है और जियान वहां से सीधा नीचे की और गिरने लगता है। पर तभी अब वो लोग वहां फिल से परिशान हो जाते हैं कि ये रास्ता बस यहां एक illusion था पर अच्छा हुआ जो हम सभी एक साथ वहां उस रास्ते पर नहीं गए थे तभी अब चैनली दुबारा से उस pattern lock को देखना सुरू कर देता है और कहता है कि अगर इसे बाहर खीचने पर illusion वाला रास्ता खुला था तो क्या इस हाथ को अंदर की ओर ठेलने पर कोई सही रास्ता खुल जाए इसलिए चलो इससे ट्राइ करके देखते हैं और यह सुन वो बदमास जियान वहां कहता है कि हमें चैनली की बातों पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं करना चाहिए उसकी ही वज़े से मैं अब यहां मरते मरते बचा हूँ उससे कुछ भी नहीं आता और तब इधर जीयो चैनली पर भरोसा करते हुए उससे कहती है कि मुझे तुम पर यकीन है तुम जैसा कह रहे हो हमें वैसा करना चाहिए अब यह सुन कर वो सभी लोग भी वहां इसके लिए मान जाते हैं और उस हाथ को दोवारा से अंडर डाल देते हैं जिस वज़े से अब हम वहां देख पाते हैं अब यह देखकर वो सभी लोग उस रास्ते से होकर वहां से जाने लगते हैं पर कुछ दूर उनके चलते ही वो रास्ता वहां तूटने लग जाता है अब यह देखकर वो सभी लोग वहां परिशान हो जाते हैं और जल्दी से जल्दी अपनी जान बचा यहां से आगे की और भागने लगती हैं पर तभी इसी भागा दोड़ी में वो पदमाज जियान चैनले को वाँ जान बुच कर गिरा यहां से आगे की और भाग जाता है पर तो भी पीछे से आ रही जियो तुरंत ही वहाँ चैनले को बचा आगे की ओर भागने लगती है कि वो पूरा का पूरा रास्ता वहाँ तूट जाता है साथ ये मास्टर जांग भी वहाँ उन्हें बचाने की कोसिस करते हैं पर सायद वह उन्हें वहाँ बचा नहीं पाते और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक अच्छा को सब्सक्राइब करें बाई बाई